नमस्कार साथियों, न्यूज़ क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं। एक पत्रकार समय की नब्ज को पकड़ता रहता है, इसलिए बहुत मुश्किल होता है कि कोई उस पर सेल्फ रेगुलेशन कर पाए। अगर वो खुद पर सेल्फ रेगुलेशन करता है तभी जाके अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को वो संभाल पाता है। लेकिन बहुत बहुत ऐसा हुआ है कि राजनीतिक दल पत्रकारों को व्यवस्थित करने के लिए manifesto में एक हिस्सा लेकर आई है। तो उसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं Indian Institute of Mass Communication के मीडिया एथिक्स के प्रोफेसर प्रोफेसर आनंद। आखिरकार आपको ये इन पाँच सालों में क्या परिवर्तन हुआ कि इन तरह की स्पेसिफिक बातों को, जैसे कि कोड ऑफ कंडक्ट को लेकर के बातें की गई, प्रेस काउंसिल ऑफ एक्ट को लेकर बातें की करने की जरूरत पड़ी?
देखिए, ऐसा लगता है कि पिछले पाँच सालों में मीडिया की आज़ादी को लेकर के और ओवरऑल जो सिविल लिबर्टीज़ के सवाल हैं, नागरिक अधिकारों के सवाल हैं, लोगों के बोलने की आज़ादी के सवाल हैं, सेडिशन का इस्तेमाल है, ऐसे बहुतेरे सवाल आए जिनके कारण एक तो मीडिया में उसकी आज़ादी को कैसे सुनिश्चित किया जाए और दूसरी तरफ ये भी देखने में आया कि मीडिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा जिस तरह से ये माना जाने लगा, उस पर आरोप लगने लगा कि वो पूरी तरह से सरकार का भोंपू हो गया है। और तीसरी तरफ ये भी दिखाई पड़ा कि मीडिया में इस तरह इन दिनों खास करके टेलीविज़न मीडिया में जिस तरह का डिस्कोर्स चल रहा है, उसमें शोर शराबे को अगर छोड़ भी दें तो जिस तरह के मुद्दे लगातार पिछले कुछ सालों से चलाए जा रहे हैं, जिनको हम कह सकते हैं कि सांप्रदायिक सौहार्द को बिगाड़ने वाले हैं, समाज में जहर भरने वाले हैं और आम तौर पर जो लोगों के मुद्दे हैं उससे गायब होते जा रहे हैं। तो इन सब सवालों को लेकर के मीडिया के तौर तरीकों को लेकर के, मीडिया के व्यवहार को लेकर के, मीडिया में जिस तरह की पूंजी आई है, मीडिया में जिस तरह का मालिकाना परिवर्तन हुआ है, इन सब को लेकर के पिछले कुछ वर्षों में चर्चाएँ काफ़ी तेज हुई हैं और मुझे लगता है कि इसलिए ही शायद कांग्रेस के घोषणा पत्र में और सीपीआई के घोषणा पत्र में और बाकी भी आ, मीडिया की आज़ादी को लेकर के, उसके रेगुलेशन को लेकर के, पत्रकारों के कोड ऑफ कंडक्ट को लेकर के, उसमें आ, मीडिया की ओनरशिप को लेकर के, सिनेमाटोग्राफी एक्ट को लेकर के, क्योंकि पिछले दिनों देखा होगा आपने खास करके जो हमारे सीबीएफसी को के कई फिल्मों के मामले में उस उनको सर्टिफिकेशन को लेकर के, उनके रिलीज को लेकर के, उनके सेंसरशिप को लेकर के बहुत तेरे बहस हुई। तो इन सब कारणों से मुझे लगता है कि आ, आ, मीडिया के अंदर भी और बाहर भी दोनों तरफ बहुत तेरे सवाल थे और इसलिए शायद उनको एड्रेस करने की कोशिश इन दोनों मैनिफेस्टोज के जरिए की गई है। और मैं समझता हूं कि हर पार्टी को ये करना चाहिए, क्योंकि मीडिया अगर समाज में इतना महत्वपूर्ण हो गया है, लोगों की के मानस को बना रहा है, लोगों के परसेप्शन को शेप करने में, उसको बनाने में उसकी भूमिका हो गई है, तो मीडिया के बारे में वो पार्टी और उसके आने वाली सरकार क्या सोचती है, उसके पास क्या प्लान है और क्या मीडिया से जो उठ रहे सवाल हैं उनको एड्रेस करने के लिए वो तैयार है। तो मुझे लगता है कि अगर मीडिया इतना महत्वपूर्ण इंस्टीट्यूशन है तो उसको उस पर चर्चा होनी चाहिए। उसको एक पवित्र गाय की तरह जिस पर कोई बातचीत नहीं हो सकती और उसके बारे में जो भी बातचीत होगी वो पर्दे के पीछे होगी, उसके बनिस्बत पब्लिक डोमेन में उस पर डिस्कस हो, उसके कैरेक्टर को लेकर के, उसकी ओनरशिप को लेकर के, उसके अंदर उभर रहे नए ट्रेंड्स को लेकर के, और उस उसमें कौन सी प्रवृत्तियाँ ऐसी हैं जो स्वस्थ हैं, कौन सी प्रवृत्तियाँ हैं जो नकारात्मक हैं, इन पर चर्चा होनी चाहिए। और मुझे लगता है कि इस manifesto से ये चर्चा अगर शुरू होती है तो मुझे लगता है कि मीडिया के डेमोक्रेटाइजेशन के लिए, उसके लोकतांत्रिकरण के लिए ये एक अच्छी पहल हो सकती है।
पब्लिक डोमेन में लेकर के चर्चाएँ तो अब भी चल रही हैं, लेकिन जब ये संस्थाओं की बात होती है जो इनको रेगुलेट करते हैं, जैसे प्रेस काउंसिल ऑफ एक्ट, तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग बहुत कम जानते हैं, साधारण जनता बहुत कम जानती है। आखिरकार ये क्या है, कैसे नियंत्रित करती थी कि अब ये कहा जा रहा है कि नहीं इसमें परिवर्तन करने की ज़रूरत है, कुछ ऐसा लाने की ज़रूरत है जिससे ये पूरी तरह से इसको रेगुलेट कर पाएँ।
देखिए, प्रेस काउंसिल एक्ट एक तरह से प्रेस आयोग की रिकमेंडेशन पर स्टैब्लिश किया गया पहली बार उन्नीस सौ पैंसठ छियासठ के आसपास, और उसका पहला काम यही है या उसकी पहला ऑब्जेक्टिव है या गोल है कि वो प्रेस की, यानी प्रेस के माने अखबारों और पत्रिकाओं की, यानी प्रिंट माध्यमों की स्वतंत्रता को सुनिश्चित करेगी, पत्रकारों की स्वतंत्रता को सुनिश्चित करेगी। और दूसरा उसका ऑब्जेक्टिव है कि उसके बारे में, उसके उसके कंटेंट के बारे में, उसके कामकाज के बारे में अगर कोई शिकायत है तो उसको वो सेल्फ रेगुलेशन के आधार पर, मोड पर उसको रेगुलेट करेगी। प्रेस काउंसिल एक क्वासी जुडिशियल बॉडी है, स्टैट्यूटरी बॉडी है, जिसमें एक तरह से उसको बहुतेरे अधिकार भी हैं। लेकिन आप देखिए कि 1966 के बाद देश में बहुत कुछ बदल चुका है, खास करके प्रिंट मीडिया सेक्टर में भी बहुत कुछ बदल चुका है। तो इसको लेकर के कई तरह के सवाल उठते रहे हैं और ख़ास करके जो सबसे महत्वपूर्ण सवाल है, जो पेड news की रिपोर्ट के साथ हुआ, जो प्रेस काउंसिल ने खुद ही वो कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की थी, और उस कमेटी
थोड़ा आसान शब्दों में पेड news मतलब?
पेड news का मतलब जब अखबार या प्रिंट माध्यम लोगों से तरह तरह के, मतलब चाहे वो राजनीतिज्ञ हों चाहे कॉरपोरेट्स हों, उनसे पैसा लेकर के खबरें छापने लगे और पाठकों को नहीं बताते हैं।
यानी एक तरह से ये कहा जाए, विज्ञापन छापने का उनको अधिकार है, पर हम विज्ञापन को विज्ञापन की तरह देखते हैं, खबर को खबर की तरह देखते हैं। खबर का मतलब यह है कि वो किसी पत्रकार ने स्वतंत्र तरीके से उसकी छानबीन, जाँच पड़ताल करके एक सच्चाई हमारे सामने रखी है। लेकिन अगर वो खबर किसी ने पैसे दे करके छपवाई है तो ज़ाहिर है अपने पक्ष में छपवाई है और वो पूरी सच्चाई नहीं हो सकती है। तो ये एक तरह से पत्रकारों के आ, के साथ भी और पाठकों के साथ भी धोखा है। एक तरह से पाठक एक ट्रस्ट के नाते आपका अखबार खरीदता और पढ़ता है और खबरों को इस रूप में देखता है कि एक सच्ची खबर है जिसकी इंडिपेंडेंटली यानी स्वतंत्र तरीके से जाँच पड़ताल की गई है। अब ये पेड news की का जो की जो फेनोमेनन है, ये बहुत पिछले 10-15 सालों में काफ़ी व्यापक तौर पर फैल गया एक बीमारी है जो एक तरह से कई मामलों में अखबार की आज़ादी को भी, उसकी क्रेडिबिलिटी को भी, यानी उसकी साख को भी नुकसान पहुँचा रही है। तो एक प्रेस काउंसिल ने एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की थी 2009 के आसपास। उस कमेटी ने आ, आ, उस साल के लोकसभा चुनावों के आधार पर पूरे देश में जाँच पड़ताल की, पत्रकारों से बात किया, नेताओं से बात की और वो रिपोर्ट दी, करीब पचहत्तर अस्सी पेज की एक रिपोर्ट थी, जिसको प्रेस काउंसिल ने एक्सेप्ट करने से मना कर दिया। वो क्योंकि प्रेस काउंसिल का जो मौजूदा ढांचा है उसमें पत्रकार सदस्य भी हैं और मालिकों के संगठन भी हैं। तो बेसिकली आइडिया तो ये है कि उसमें पत, प्रेस को रेगुलेट करने का काम आ, उस प्रेस से आने वाले लोग ही करें, सरकार के हाथ में रेगुलेशन नहीं होना चाहिए। लेकिन हुआ ये कि उसमें चूँकि मालिक और मालिक के प्रतिनिधियों की संख्या इतनी ज़्यादा थी कि वो एक रिपोर्ट जो बहुत महत्वपूर्ण रिपोर्ट थी उसको प्रेस काउंसिल ने स्वीकार करने से मना कर दिया। उस पर एक और कमेटी बैठा दी, फिर उसमें एक पाँच पेज की किसी तरह से एक आ, आ, बहुत हल्की फुल्की रिपोर्ट जिसमें कोई भी कुछ भी रिकमेंडेशंस नहीं थी या जो उसमें आ, जो आ, जो एक्सपोजर था उसको हटा करके एक बहुत ही सैनिटाइज्ड रिपोर्ट पेश कर दी गई। बाद में जब justice Markandey Katju प्रेस council के अध्यक्ष हुए तो उन्होंने पूरी वो रिपोर्ट एक तरह से एक डॉक्यूमेंट के रूप में वेबसाइट पर डाली और तब फिर ज़्यादा गंभीर चर्चा हुई। तो एक तरह से ये एक उसके ढांचे में कि किस तरह से ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव मीडिया से और सिविल सोसाइटी से उसमें आए, नॉमिनेटेड कम हो, ताकि उसका एक इलेक्टेड नेचर उभर करके आए, जेन्युइन पत्रकार उसमें शामिल हो सकें, इसकी गुंजाइश बनाना। और जो तीसरी चीज़ है जिसको लेके बहुत ज़्यादा बहस चलती रही है कि सेल्फ रेगुलेशन का आइडिया तो बहुत अच्छा है, लेकिन सेल्फ रेगुलेशन के के प्रयोग के तौर पर देखा गया कि प्रेस काउंसिल ने बहुत सारे अखबारों को, जिसमें कई बड़े अखबार भी थे, जब भी उनके रिपोर्टों की जो उनके बारे में शिकायत हुई उसकी आलोचना की, तो उन रिपोर्टों को के बारे में जो उसकी आलोचना थी उसको भी छापने से मना कर दिया।
तो एक तरह से कोई उसकी परवाह नहीं कर रहा था, उसको एक तरह से टूथलेस टाइगर, बिना दांत के एक तरह से शेर कहा जाने लगा था। तो ये मांग भी कई सालों से उठ रही है कि प्रेस काउंसिल को जुर्माना लगाने का, सजा देने का अधिकार भी मिले कि अगर आप कई बार किसी तरह का वायलेशन करते हैं और कुछ गंभीर तरह के वायलेशन हैं अगर मीडिया एथिक्स के, नॉर्म्स के, कोड ऑफ कंडक्ट के, तो आप पर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। जैसे मान लीजिए अगर कोई डॉक्टर गड़बड़ी करता है तो उसका लाइसेंस रिवोक हो सकता है, कोई लॉयर गड़बड़ी करता है तो उसका लाइसेंस रिवोक हो सकता है। जर्नलिज्म में हम कोई लाइसेंसिंग का सिस्टम नहीं है, कोई भी जर्नलिस्ट हो सकता है। लेकिन अगर कोई जर्नलिस्ट जानबूझ करके गलती करता है और एक ही गलती को बार बार दोहराता है, आ, उसकी उसकी गलतियों के कारण समाज को नुकसान होता है, कहीं सांप्रदायिक दंगा भड़कता है, तो उसमें तो कार्रवाई होनी चाहिए, उस अखबार पर भी होनी चाहिए, उस जर्नलिस्ट पर भी होनी चाहिए। आ, तो इसको लेकर के एक बहस है, अभी इस पर एक तरह का पॉलिटिकल कंसेंसस नहीं है। कांग्रेस पार्टी ने कहा है कि वो इस पर आ, आ, उसमें एक्ट में संशोधन करने पर विचार करेगी, कोड ऑफ कंडक्ट की इसके सिस्टम को, सेल्फ रेगुलेशन के सिस्टम को और स्ट्रांग बनाने की कोशिश करेगी। मुझे लगता है कि अभी भी उसमें बहुत हद तक जो उन्होंने कहा है वो वेग है, आ, बहुत स्पेसिफिक रिकमेंडेशन नहीं है, पर मुझे लगता है कि इस पर अगर एक बातचीत शुरू हो, एक चौतरफा बातचीत हो, प्रेस के अंदर बातचीत हो, प्रेस के बाहर बातचीत हो, सिविल सोसाइटी में हो, तो इससे एक रास्ता निकल सकता है।
आपने बड़ी अच्छी बात है कि जर्नलिस्ट गलतियाँ करता है, लेकिन ऐसा माहौल है जो मालिकाना माहौल है, उसमें गलतियाँ करने के लिए उसको मजबूर किया जाता है। जो क्रॉस ओनरशिप का मसला हो गया, या हम देखते हैं कि एक ही कोई है जो बहुत बड़ा उद्योगपति है, पूरे के पूरे मीडिया घराने को वही संभाल रहा है, तो उसकी बातें चलती हैं, वो किसी पार्टी का पक्ष रखता है और दूसरी पार्टी को हटाने की कोशिश करता है। तो ये जो मसला है क्रॉस ओनरशिप, मीडिया में मोनोपोली, इसको लेकर के।
देखिए, वैसे तो कानून कानूनन हमारे देश में ये सवाल भी बहुत पहले से रहा है, दुनिया भर में रहा है कि जब हम कहते हैं प्रेस की आज़ादी, तो प्रेस की आज़ादी क्या पत्रकार की आज़ादी है कि उसके मालिक की आज़ादी है? सच्चाई तो यही है कि वो आज़ादी वास्तव में मालिक की आज़ादी है। पत्रकार को कहने के लिए सामने तौर पर दिखाया जाता है कि वो पत्रकार की आज़ादी है, कि वो कुछ भी बोल सकता है, कह सकता है, लिख सकता है, रिपोर्ट कर सकता है। लेकिन जाहिर है कि वो मालिक के निर्देशों के मुताबिक उसके संपादकीय दायरे में ही वो आज़ादी है। कांग्रेस के घोषणा पत्र में एक बात कही गई है कि वो पत्रकारों की आज़ादी भी मौजूदा ढांचे के अंदर सुनिश्चित करने की कोशिश करेगी। मैं समझता हूँ ये एक बेहतर प्रस्ताव है और इसमें और उनको कुछ नहीं करना है। भारत के संसद ने ही एक कानून पास किया हुआ है, श्रमजीवी पत्रकार कानून। श्रमजीवी पत्रकार कानून जो संसद द्वारा पारित कानून है जिसकी खुलेआम धज्जियाँ उड़ाई जाती हैं प्रेस में, जो कहीं लागू नहीं होता, जिसमें पत्रकारों के की नौकरी की, देखिए क्या है कि उसकी सेवा शर्तें और उसकी नौकरी की गारंटी हो, तब तो उसकी आज़ादी का कोई मतलब है। अगर कोई अखबार में काम कर रहा हो और अगर वो एक रिपोर्ट स्वतंत्र लिखे और उसको अगले दिन बाहर कर दिया जाए अखबार से, तब तो वो आज़ादी नहीं है उसकी। तो उसकी, उसको आप किन परिस्थितियों में निकाल सकते हैं, उसके निकालने की क्या प्रक्रिया होगी, उसकी जॉब की जो सिक्योरिटी है उसके लिए जो श्रमजीवी पत्रकार कानून है, वर्किंग जर्नलिस्ट एक्ट है, उसमें प्रावधान है। उसके लिए अलग से पे कमीशन बनाया जाता है, जैसा कि आप जानते हैं, खास करके प्रिंट मीडिया के लिए। तो मुझे लगता है कि उसको स्ट्रेंथन करने की जरूरत है, श्रमजीवी पत्रकार कानून को मजबूती से लागू करने की जरूरत है। अब क्या होता है कि उसको लेबर कमिश्नर और जो लेबर इंस्पेक्टर हैं उसको लागू कराना चाहिए कि हर अखबार में, जैसे पिछले दिनों मजीठिया आयोग आया, पे कमीशन ज्यादातर अखबारों में लागू नहीं हुआ या ज्यादातर अखबारों ने उसके खिलाफ कैंपेन चलाया कि ये अगर लागू हुआ तो हम तो अखबार बिक जाएँगे, खत्म हो जाएँगे, पत्रकारों को इतना पैसा नहीं दिया जा सकता, कर्मचारियों को इतना पैसा नहीं दिया जा सकता। ये सब सवाल जो हैं मुझे लगता है कि अब बहस के केंद्र में आने चाहिए कि पत्रकारों की आज़ादी को कैसे सुनिश्चित किया जाए, संस्थानों में उनकी जॉब की कैसे सिक्योरिटी की जाए, उनके वर्किंग कंडीशन को कैसे बेहतर किया जाए, उसमें उनको यूनियन बनाने का अधिकार कैसे मिले। क्योंकि देखिए, अगर आपको यूनियनाइज होने का अधिकार नहीं है मीडिया संस्थानों में तो आप बार्गेन नहीं कर सकते, अपनी आज़ादी की हिफाजत नहीं कर सकते। तो ये सब सवाल हैं जो मुझे लगता है जिस पर कांग्रेस भी खामोश है और उनके समय में भी जब उनका भी आ, की सरकार थी दस सालों तक, तो कोई बहुत आ, हमें कोई बेहतर नतीजे या बेहतर प्रयास होते हुए नहीं दिखाई पड़े। लेकिन अगर अब वो थोड़ी देर से ही सही अगर इस बात की तरफ इशारा कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि इस पर बातचीत होनी चाहिए और श्रमजीवी पत्रकार कानून को किस तरह से मजबूत किया जाए इस उद्देश्य के साथ कि पत्रकारों की आज़ादी, उनका वेतनमान और उनकी सेवा शर्तें और अखबारों में काम करने वाले सभी कर्मचारियों की भी, जो उसमें प्रेस में काम कर रहा है, जो बाकी और डिपार्टमेंट्स काम कर रहे हैं, उन सब के कामकाज की गारंटी करना, उनके नौकरी की गारंटी करना, उनकी सेवा शर्तों और वेतनमान की गारंटी करना, ये सब सवाल सामने आने चाहिए।
कारोबार का अधिकार सबको मिला होता है कि सब जो मर्जी वो कारोबार कर सकते हैं, लेकिन ये मीडिया घरानों में जो कारोबार करने वाले लोग हैं, जो कोई जिसके पास तेल कंपनियाँ हैं, खनन जो चलाते हैं, वो पूरे के पूरे मीडिया को संभालने की कोशिश करते हैं। आपको नहीं लगता कि यहाँ पर एक ऐसा प्रावधान बने कि इन क्षेत्रों के लोग यहाँ पे नहीं काम करेंगे, या मोनोपोली टाइप नहीं हो कि एक ही लोग मिलकर के पूरे के पूरे क्या कहते हैं मीडिया घराने को ही कंट्रोल करें?
देखिए, मैं समझता हूँ कि ये एक ब्रॉडर सवाल है, जिसको हम कहते हैं रेगुलेशन ऑफ मीडिया। यानी मीडिया को जो रेगुलेट करने के बारे में हमें पीस मिल नहीं, मतलब कहीं पर थोड़ा कपड़ा फटा हुआ नजर आया वहाँ एक पैबंद लगा दिया, फिर कहीं और फटा हुआ फिर वहाँ पैबंद लगा रहे हैं। तो पैबंद लगाने के बजाय हमें व्यापक तौर पर मीडिया के मौजूदा ढांचे की, खास करके उसके मालिकाने के ढांचे की चर्चा करनी चाहिए, उस पर विचार करना चाहिए। मैं समझता हूं कि ये बहुत ही ज़रूरी सवाल है जिसको सबसे पिछले पंद्रह साल से कम से कम इस पर गंभीरता से चर्चा हो रही है, क्योंकि धीरे-धीरे ये पाया गया है कि चाहे वो अखबार हो, चाहे वो टेलीविज़न हो, चाहे दूसरे माध्यम हो, हर माध्यमों में एक तरह की कंसंट्रेशन, जिसको संकेंद्रण करते हैं, वो बढ़ रहा है। कुछ ही घरानों के हाथ में, चाहे वो औद्योगिक घराने हों, चाहे मीडिया घराने हों, उनके हाथ में ज़्यादा से ज़्यादा मीडिया का कंट्रोल आता जा रहा है। और ये पूरी दुनिया में हो रहा है, पर भारत में भी ये दिखाई पड़ रहा है। पहले बहुत सारे लोगों को लगता था कि हमारा भारत का जो मीडिया मार्केट है वो बहुत कई तरह के भाषाओं में है, इसलिए एक किसी मीडिया कंपनी की मोनोपोली नहीं हो सकती। लेकिन अब वो सारी धारणाएं पिछले पंद्रह बीस साल में टूटने लगी हैं। आ, हिंदी का अखबार होते हुए भी भास्कर मराठी का भी शुरू कर सकता है, गुजराती का भी शुरू कर सकता है, तो एक दूसरी भाषाओं में जा रहे हैं। और एक ही अखबारों का चेन पूरे देश में छः छः आठ आठ राज्यों में है। उसी अखबार के पास टेलीविज़न चैनल भी है, उसी के पास रेडियो स्टेशन भी है, उसी के पास डिजिटल प्लेटफॉर्म भी है। तो एक तरह से आप कहिए तो हॉरिजेंटली भी, यानी क्षैतिजिकीय रूप में भी और वर्टिकली भी, दोनों ही रूपों में हमें दिखाई पड़ रहा है कि मीडिया में कुछ ही घरानों की या इंडस्ट्रियल हाउसेस की का कंट्रोल बढ़ता जा रहा है, उनके शेयर बढ़ते जा रहे हैं। तो ये एक चिंता की बात है, और चिंता की बात इसलिए है कि लोकतंत्र में हमें जो सबसे उसकी बुनियाद में चीज़ है कि वहाँ विचारों के मामले में ज़्यादा से ज़्यादा डाइवर्सिटी और प्लूरैलिटी हो, यानी बहुलता और विविधता हो। क्योंकि अगर लोगों के पास हर तरह का विचार पहुंचेगा, उन विचारों में विविधता होगी। विचार क्या है? विचार एक तरह से लोकतंत्र में, देश में, समाज में आने वाली विभिन्न समस्याओं के हल के अलग-अलग प्रस्ताव हैं। तो ये विचार सब लोगों तक पहुंचे और सभी विचारों को मौका मिले, इसके लिए जरूरी है कि मालिकाना मालिकाने में विविधता हो और बहुलता हो। लेकिन अगर एक ही अखबार समूह के पास या मीडिया समूह के पास सारा टेलीविजन से लेके अखबार, तो एक ही तरह के विचार उसके जरिए निकलेंगे और वो धीरे-धीरे ये होगा, ये भी दिखाई पड़ा है पिछले कुछ वर्षों में कि कंपटीशन के कारण जो एक ही तरह के विचार, जैसे भी इस समय टेलीविजन में देखिए तो ज़्यादातर टेलीविजन चैनल जिस तरह का एजेंडा आगे बढ़ा रहे हैं, जिस तरह के चीज़ों पर बहसें कर रहे हैं या जिस तरह के मुद्दों को उछाल रहे हैं, वो एक तरह के कंपटीशन में भी सभी एक ही तरह से तैरते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। तो ये सब कई सवाल हैं ऐसे जो ये बताते हैं कि मीडिया में विविधता और बहुलता सुनिश्चित करने के लिए उसके मालिकाने के मौजूदा ढांचे के रेगुलेशन पर विचार होना चाहिए।
अब आपने कहा कि विचारों की स्वतंत्रता होनी चाहिए, और जब हम ये कहते हैं कि कोड ऑफ कंडक्ट जैसी चीज़ें होंगी जो कि नौकरशाहों पर भी लागू होती हैं, और अगर हम देखें तो वो फेसबुक तक भी नहीं चलाते हैं, उस पर कुछ लिखते तक भी नहीं हैं। तो जब एक सत्ता प्रतिष्ठान के लोग ऐसे बात करते हैं कि आप कॉन्फ्लिक्ट जोन में रिपोर्टिंग कैसे करेंगे, नेशनल सिक्योरिटी पर कैसे बात करेंगे, इन चीज़ों के लिए कोड ऑफ कंडक्ट को आपको फॉलो करना पड़ेगा, तब वहाँ पर कैसी स्थिति बन?
देखिए, मैं कोड ऑफ़ कंडक्ट का जो सवाल है इसको दो तरह से देखना चाहिए कि कोड ऑफ़ कंडक्ट कहाँ से आ रहा है। कोड ऑफ़ कंडक्ट एक तरह से वॉलंटरी, जिसको स्वैच्छिक कहें हम, ज़्यादातर दुनिया भर के देशों में आ, मीडिया में खास करके जो कोड ऑफ़ कंडक्ट है या बाकी और भी प्रोफेशन में जहाँ भी उनकी अपनी बॉडी है या जो संगठन है, वो खुद स्वैच्छिक रूप से कोड ऑफ़ कंडक्ट तैयार करते हैं, व्यापक कंसल्टेशन के बाद तय करते हैं और उसका पालन खुद ही तय करते हैं। कोड ऑफ़ कंडक्ट एक तरह से वॉलंटरी एफर्ट है। मुझे लगता है कि आ, सरकार कोई कोड ऑफ़ कंडक्ट बनाए आ, इसके पक्ष में मैं नहीं हूं और ये संविधान भी इसके पक्ष में नहीं है, क्योंकि वो आ, हमें अभिव्यक्ति की आज़ादी देती है और उस अभिव्यक्ति की आज़ादी में कोई कोड ऑफ़ कंडक्ट नहीं अप्लाई हो सकता। लेकिन ये बात सही है कि मीडिया में खास करके कोड ऑफ़ कंडक्ट, जैसे प्रेस काउंसिल का भी एक आ, उन्होंने कोड ऑफ़ कंडक्ट बनाया हुआ है और विभिन्न मामलों की कवरेज के लिए बनाया हुआ है। चुनाव में कैसे कवरेज किया जाना चाहिए, उन्होंने एच I V AIDS की कवरेज में क्या ध्यान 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 रखा जाना चाहिए, बच्चों की कवरेज में क्या ध्यान रखा जाना चाहिए। बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जहां या कंफ्लिक्ट जोन में एक जर्नलिस्ट को किन कोड ऑफ़ कंडक्ट का पालन करना चाहिए, इसमें कोई बुराई नहीं है। पर वो कोड ऑफ़ कंडक्ट मेरा मानना है कि कोई सरकार बनाए आ, आ, उसके बजाय वो पत्रकारों की संस्थाओं की तरफ से ही खुद बनाए जाने चाहिए। और जाहिर है कि केवल वो पत्रकारों पर ही नहीं छोड़ा जा सकता, उसमें सिविल सोसाइटी की भी भागीदारी हो, उस पर व्यापक बहस हो, आ, उस उसको चर्चा के बाद डेमोक्रेटिक तरीके से, लोकतांत्रिक तरीके से इस तरह का कोड ऑफ कंडक्ट बन सकता। मैं ये मानने के लिए तैयार नहीं हूं कि कोई कोड ऑफ कंडक्ट नहीं होना चाहिए, आ, क्योंकि कोड ऑफ कंडक्ट न होने का भी नुकसान हम सबको मालूम है कि क्या होता है। लेकिन वो कोड ऑफ कंडक्ट एक डेमोक्रेटिक हो, संवैधानिक के संविधान की अवधारणा के मुताबिक हो, अभिव्यक्ति की आज़ादी को सुनिश्चित करने वाला और सुरक्षित करने वाला हो, पत्रकारों की आज़ादी को सुनिश्चित करने वाला हो, लेकिन साथ ही साथ उन पर कुछ जिम्मेदारियां और जवाबदेहियां भी आयद करने वाला हो। ये आप जब पत्रकार सबसे सवाल पूछते हैं, मीडिया जब सबसे सवाल पूछता है तो खुद को भी उन सवालों के लिए तैयार रखना चाहिए और उन सवालों का जवाब देने के लिए तैयार होना चाहिए। तो एक मामले में मीडिया की भी जवाबदेही तय होनी चाहिए। अकाउंटेबिलिटी डेमोक्रेसी में कोई भी इंस्टीट्यूशन, लोकतंत्र में कोई भी संस्था जवाबदेही से परे नहीं हो सकती, उसको जनता के सामने जवाबदेह होना ही पड़ेगा। बहुत दिनों तक मुझे लगता है कि मीडिया खास करके इस जवाबदेही से बचता रहा है।
सूचनाओं के इतने प्लेटफॉर्म हैं, सूचनाओं का बारंबार है, मतलब भंडा क्या कहते हैं कि बम्बार्डिंग हो रही है, वहाँ पे फेक न्यूज़ जैसा जो फिनोमिना है वो लगता है कि स्वाभाविक तौर पर उत्पन्न हो रहा है। तो ऐसी चीज़ों में आपको क्या लगता है कि संरचनाएँ अगर मीडिया की सही कर दी जाएं और जनता को जागरूक होने का मौका न मिले तो क्या ऐसी असंतुलन की स्थिति में फेक न्यूज़ से लड़ा जा सकता है?
देखिए, ये बात सही है कि फेक न्यूज़ का प्रसार इन दिनों बहुत बढ़ गया है और फेक न्यूज़ से ज़्यादा उसको आप कहिए एक तरह का कुप्रचार, डिसइंफॉर्मेशन ज़्यादा बेहतर शब्द ये है, जिसमें एक बहुत सोचे समझे तरीके से इस तरह की जानकारियाँ, झूठी सूचनाएं, समाचार, विचार वो प्रसारित किए जा रहे हैं, लोगों तक पहुंचाए जा रहे हैं और उसमें नए माध्यमों के कारण उसका विस्तार बहुत ज़्यादा तेज़ी से हो रहा है। लेकिन डिसइंफॉर्मेशन या प्रोपेगेंडा की समस्या आज की नहीं है, बहुत पुरानी है। बहुत लंबे समय से मीडिया का इस्तेमाल, दुरुपयोग डिसइंफॉर्मेशन के लिए या आप कहिए प्रोपेगेंडा कैंपेन के लिए होता रहा है। लेकिन नए माध्यमों ने इस समस्या को और ज़्यादा विशा, विशाल और एक तरह से कहिए कि जटिल बना दिया है। इसमें कई पहलू हैं इसके। एक तो लोगों की अभिव्यक्ति की आज़ादी है, आप इस पर बैन नहीं लगा सकते, इसको नियंत्रित नहीं कर सकते उस तरह से। तो इससे लड़ने का जो एकमात्र तरीका है वो तो एक तो रेगुलेशन है कि रेगुलेशन एक ट्रांसपेरेंट यानी पारदर्शी डेमोक्रेटिक रेगुलेशन बने, आ, सभी स्टेक होल्डर के साथ बातचीत करके, चर्चा करके इस तरह की बनाई जाए। और जो दूसरी बात है इस संदर्भ में मैं वो समझता हूँ वो ये है कि लोगों को जागरूक बनाया जाए, जिसको हम कहते हैं मीडिया साक्षरता का विस्तार हो।
हम हमेशा सोचते हैं कि लोकतंत्र में जो संस्था हैं किसी भी तरह की, उनकी संस्थाओं का जो संरचना है उसको अगर हम पुख्ता कर दें, बहुत अच्छा कर दें, नियम कानून अच्छा बना दें, तो वो सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। लेकिन यहाँ पर हमें ये दिखता है मीडिया में कि संस्थाओं के साथ साथ एक ब्रांडिंग की संस्कृति भी काम करती है, जहाँ पर क्या होता है कि तीन चार पांच चेहरे होते हैं जो ही लगता है कि पूरी तरह से पत्रकारिता को संभाल रहे हैं। उसके बाद बहुत अच्छी रिपोर्टिंग भी होती है, अंग्रेजी के अखबारों में, हिंदी में भी अखबारों में मिल जाती हैं, वो दिखती नहीं हैं, वो आती हैं हमारे पटल पर, उसके बारे में लोग जानते नहीं हैं। तो ये जो प्रसार है ब्रांडिंग का, जो कि दरअसल एक पूंजी पैसे से भी आता है, ये भी आपको नहीं लगता कि अगर ये सारी चीज़ें भी रुकें, इस पे भी कुछ दबाव डाला जाए, सारी चीज़ें ठीक हों?
देखिए, आप जो कह रहे हैं ये तो हमारे मौजूदा ढांचे का लिबरल डेमोक्रेसी की ये समस्याएं हैं, इनका कोई आसान उत्तर नहीं है।
आ, ये बात भी सही है कि जो कुछ चेहरे चाहे वो पत्रकारों में हों, संपादकों में हों, एंकर्स में हों, टेलीविज़न जर्नलिस्ट में हों, उनकी अपनी एक ख़ास तरह की ब्रांडिंग बन जाती है। तो वो ब्रांडिंग भी क्या है? कुछ की ब्रांडिंग हो सकती है कि वो सरकार के बहुत कट्टर आलोचक हैं, कुछ के हो सकते हैं कि ये सरकार के समर्थक हैं, कुछ के हो सकता है कि ये खास तरह की विचारधारा के समर्थक हैं। ज़्यादातर की ब्रांडिंग तो इसी तरह की है। मुझे इससे कोई चिंता नहीं होती। मुझे इससे ज़रूर चिंता होती है कि जो ब्रांडिंग का ये मौजूदा तरीका है या जिस बन जाता है, वास्तव में सच्चाई तो ये है कि बहुत लंबे समय से, आज से नहीं, मेरा ख्याल है पिछले डेढ़ सौ साल से, दो सौ साल से संपादक एक इंस्टीट्यूशंस की तरह रहे हैं, संपादकों के जरिए अखबार पहचाने जाते रहे हैं, है ना। तो इसमें कोई बुराई नहीं है। आ, जैसा मैंने कहा कि लोकतंत्र में तरह तरह के विचार हों, उसमें भी कोई बुराई नहीं है। मुश्किल तब होती है जब सब विचार एक ही तरह के हो जाएं, वो ब्रांडिंग का इतना असर हो कि सभी कॉपी करके उसी तरह की होने की बनने की कोशिश करें। ये एक समस्या है जहां जिसमें सबसे बड़ा अगर कोई लूजर है उस स्थिति में तो वो आम पाठक, दर्शक और श्रोता है, क्योंकि उसके लिए सही सूचनाएं पहुंचना बहुत जरूरी है। सच्चाई का पहुंचना आम लोगों के लिए, उनके जीवन के लिए, उनके भविष्य के लिए सबसे महत्वपूर्ण है। अगर उन तक सच्चाई नहीं पहुंचती है तो वो अपने जीवन के बारे में, अपने समाज के बारे में, अपनी सरकार के बारे में सही फैसले नहीं कर सकेंगे और जिसकी कीमत उनको चुकानी पड़ेगी आ, सीधे या परोक्ष रूप में। तो मुझे लगता है कि उनको इसको लेकर के ज़्यादा सतर्क और सावधान रहना चाहिए। आ, आ, ये ज़रूर देखना चाहिए कि जिनकी भी जो भी नाम हैं उनको थोड़ा ठोक बजा करके समझ करके देखें। अन्यथा अगर किसी ने ट्रस्ट अर्न किया है, लंबे समय से, 20 साल से, 25 साल से, 30 साल से एक काम किया है और उसके जरिए उसने अपनी एक पहचान और एक जिसको कहते हैं साख बनाई है, तो उस साख की तो हमें कद्र करनी चाहिए, उसको आ, आ, सलाम भी करना चाहिए। आ, लेकिन आ, इसमें हमें जो मार्केटिंग के जरिए कुछ चेहरों को चमकाया जाता है, तो हर चमकने वाला चेहरा सोना नहीं होता है, ये भी हमें लगता है कि लोगों को बताना चाहिए और लोगों को समझना चाहिए।
शुक्रिया आनंद सर हमसे बात करने के लिए। पूरी चर्चा को ध्यान से सुनेंगे तो आपको लगेगा कि बहुत सारे उत्तर हैं और इसका <laughs> जवाब एक ही है, एक नागरिक होने के नाते, कि इस पर खुलकर चर्चा की जाए। जितनी खुलकर चर्चा करेंगे हमें जवाब मिलता रहेगा। शुक्रिया, देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।